So hey guys, what's up, nps3d here and welcome back to another excited 3D and VFX video. तो आज मैं सिखाऊंगा कि कैसे आप अपने रियल कैरेक्टर के ऊपर वेजिटेशन यानी कि नेचर ऐड कर सकते हो जिस भी लोकेशन पे जाओ। इस वीडियो में हमने इस हार्ट वाले पोर्शन पे ऐड किया था, तो वो आज वो आज हम आपको सिखाएंगे। कुछ लोग हमको देख रहे हैं ट्यूटोरियल रिकॉर्ड करते हुए, तो हम इनसे भी कुछ पूछते हैं। यहाँ कोई अगर थ्री डी और vfx के बारे में कुछ बोलना चाहता है तो वो आ सकता है। तू बोल, तू बोल, तू बोल, तू बोल, ई बोलेगा।
तू बोल, तू बोल, तू बोल, तू बोल। अरे हम कैसे यार। हमार नाम बल्लू।
अब आपके सामने बल्लू जी बताएंगे थ्री डी और vfx के बारे में। बताइए बल्लू जी।
अगर आप थ्री डी सीखना चाहते हैं तो NPS3d के चैनल पर सीख सकते हैं।
अरे बहुत बढ़िया, बल्लू जी ने बहुत बढ़िया बताया थ्री डी और vfx कहाँ से सीख सकते हैं आप।
अब ईका आगे पुष्पा जी बोलेंगे।
अरे हम क्या बोले?
बोलना तो पड़ेगा पुष्पा बेटा।
अरे यार बल्लू, nps3d झुकेगा नहीं साला।
अरे पुष्पा जी, पुष्पा जी, या, यहाँ यहाँ खड़े हो जाइए। कुछ दर्शकों को बताइए थ्री डी और vfx के बारे में।
थ्री डी के लिए कंप्यूटर की जरूरत पड़ती है और उससे भी बड़ी बात ज्ञान की जरूरत पड़ती है। पुष्पा झुकेगा नहीं साला। अब चला पुष्पा।
अरे पुष्पा भाऊ, पुष्पा भाऊ, पुष्पा भाऊ तो चले गए। जब आप शूटिंग कंप्लीट कर लो उसके बाद आप अपने फुटेज को आफ्टर इफेक्ट में इंपोर्ट करो और उसके थ्रू एक नया कॉम्प क्रिएट करो। इस तरह से ये होता है कि जो हमारा फ्रेम रेट है वह एग्जैक्टली मैच कर जाता है जो हमने फुटेज शूट करी हुई है। उसके बाद उस पर आप three D camera effect apply कर दो और जैसे ही ट्रैकिंग फिनिश हो जाए उसके बाद आप जो हमारे कैरेक्टर के बॉडी के ऊपर जो कुछ पॉइंट होते हैं उनको आप सेलेक्ट करो या थ्री डी सॉलिड कैमरा पे क्रिएट कर दो। अब आफ्टर इफेक्ट हमें एक कैमरा और एक सॉलिड दे देगा कि अब हमें इस सीन को ब्लेंडर में ले जाना है ताकि हम वहाँ पे जो वेजिटेशन का है, जो नेचर का सीन था वो ऐड कर पाए अपने कैरेक्टर के बॉडी पे। तो इसके लिए हमारे पास तीन तरीके हैं बेसिकली, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको एक तरीका एक्सप्लेन करता हूँ। अगर आपको फुल ट्रैकिंग के ऊपर ट्यूटोरियल चाहिए, चाहे वो ब्लेंडर के ऊपर हो, चाहे आफ्टर इफेक्ट टू ब्लेंडर के ऊपर हो, free version and this one is a paid version which I will tell you. So मैंने यूज किया एक एड ऑन जो कि है ae2blend add on. तो अब हमें इस सीन का जो डाटा है, मतलब कैमरा का जो डाटा है वो, और प्लस जो हमारे सॉलिड का डाटा है उसको ब्लेंडर में ले जाने के लिए हम लोग बेसिकली क्या करेंगे, हम लोग कैमरे को सेलेक्ट करेंगे और उस पर जो की फ्रेम लगे हुए हैं उसके प्रॉपर्टीज़ को रिवील करने के लिए यू प्रेस करेंगे। और जब यू प्रेस करेंगे तो जिस जिस प्रॉपर्टीज़ पे की फ्रेम लगे हुए हैं वो रिवील हो जाएगी। उसके बाद हम उसको सेलेक्ट करेंगे, दोनों कॉपी करेंगे और फिर हम लोग ब्लेंडर में जाएंगे और वहाँ पे जो हमने एड ऑन इंस्टॉल किया है ए ई टू ब्लेंड, वो हमें एक ऑप्शन देगा क्रिएट कैमरा का। बस उसके ऊपर हमें क्लिक करना है और ये एक कैमरा क्रिएट कर देगा ब्लेंडर के अंदर, जो कि एग्जैक्टली वैसा ही होगा जैसा हमारा आफ्टर इफेक्ट का थ्री डी कैमरा या फिर जो कैमरा हमने शूट किया था बेसिकली उस कैमरे को वहाँ पे क्रिएट कर देगा, कैमरे का मोशन बेसिकली। और जो हमारे कैरेक्टर के ऊपर जो हमने सॉलिड क्रिएट किया था ताकि हमें ये पता चले, पता चल सके कि थ्री डी स्पेस में हम कहाँ पे बैठे हुए हैं, बेसिकली जो हमारा कैरेक्टर है वो कहाँ पे बैठा हुआ है। तो हम सॉलिड को सेलेक्ट करेंगे, ट्रांसफॉर्म को रिवील करेंगे, तो वहाँ से हम ओरिएंटेशन, पोजीशन, स्केल को हम बेसिकली जो चार स्टार्टिंग की जो चार वैल्यूज़ होती हैं, ये चार पैरामीटर्स होते हैं, उनको कॉपी करेंगे और ब्लेंडर में ए टू ब्लेंड जो हमने एड ऑन यूज़ करा है उसमें क्रिएट प्लेन पे क्लिक कर देंगे और ये एक प्लेन क्रिएट कर देगा। अब इस तरह हमें ये पता चल जाएगा कि थ्री डी स्पेस में मेरा कैरेक्टर कहाँ पे है। लेकिन उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, हम कैमरे को सेलेक्ट करेंगे, बैकग्राउंड इमेज पे जाएंगे और वहाँ पे ऐड बैकग्राउंड कर देंगे और बेसिकली जो हमारी फुटेज थी उसको पीएनजी में एक्सपोर्ट करके उसको यहाँ पे लोड कर देंगे। अब इस तरह क्या होगा कि हमारा कैमरा हमें मिल गया, हमारा थ्री डी सॉलिड हमें मिल गया, उसके बाद हमारा जो बैकग्राउंड का फुटेज था उसको भी हमने लोड कर दिया। तो अब ईजिली हम देख सकते हैं। ओरिएंटेशन एंड स्केल का इशू था तो उसको फिक्स करने के लिए मैंने बेसिकली एक क्यूब क्रिएट किया और हम कैमरे के कैमरा ट्रांसफॉर्म एंड जो प्लेन का ट्रांसफॉर्म था उसको सेलेक्ट करेंगे। जो हमने क्यूब क्रिएट किया था उसके साथ हम लोग पेरेंट कर देंगे कंट्रोल पी के साथ। इस तरह से ये होगा कि अब हम जैसे ही क्यूब को स्केल करेंगे, मूव करेंगे या रोटेट करेंगे, हमारा कैमरा और जो थ्री डी का प्लेन था वो भी साथ ही साथ मूव, रोटेट एंड स्केल होगा। इस तरह से हम अपने सीन को ओरिएंटेट ओरिएंटेशन करेक्ट कर सकते हैं और स्केल भी करेक्ट कर सकते हैं। जो हमारा रियल कैरेक्टर है वैसा ही हमें थ्री डी कैरेक्टर ऐड करना पड़ेगा अपने सीन में और उसको उसी पोज में बिठाना पड़ेगा ताकि हम उसके ऊपर वेजिटेशन ऐड कर पाएँ। तो इसके लिए मैंने यूज़ करा एक थ्री डी मॉडल और उसको मैंने अपने कैरेक्टर के अकॉर्डिंग पोज दिया बेसिकली। और जब ये सेलेक्ट मतलब ये चीज़ें डन हो जाती है उसके बाद आप उस एरिया को सेलेक्ट करो जहाँ पे आपने की फ्रेम ऐड किए, मतलब बेसिकली ट्रैकर पॉइंट ऐड किए थे, जिसको जिस एरिया को हटा के आपको वेजिटेशन ऐड करना है। तो सबसे पहले तो आप अपने three D model, character model को सेलेक्ट करो, एडिट मोड में जाओ और उस पर्टिकुलर एरिया को सेलेक्ट करो और उसको सेपरेट कर दो। यहाँ पे मैं डिलीट नहीं कर रहा, सेपरेट कर रहा हूँ ताकि अगर मेरे को नीड पड़ी किसी वे से इन फ्यूचर, मतलब इस प्रोजेक्ट में, तो मैं उस एरिया को यूज़ कर सकता हूँ। सो बेसिकली जब आप होल क्रिएट करोगे हार्ट के अराउंड, जो हमारी ज्योमेट्री होगी उसके जो एज होंगे वो थोड़ा जेंकी होंगे, तो उनको स्मूथ करने के लिए हम एक मॉडिफायर यूज़ करेंगे, स्मूथ मॉडिफायर, और उसकी वैल्यूज़ को थोड़ा सा इंक्रीज़ करेंगे। और जब हमें रिजल्ट अच्छा लगेगा तो फिर उसके बाद हम इस पर एक और मॉडिफायर यूज़ करेंगे, सॉलिडिफाई, बिकॉज अभी जो हमारे थ्री डी कैरेक्टर की ज्योमेट्री वो काफ़ी थिन है, तो इसको थोड़ा सा एज देने के लिए और उसको थोड़ा सा थिकनेस ऐड करने के लिए हम लोग यूज़ करेंगे सॉलिडिफाई मॉडिफायर। और अब रिजल्ट अच्छा लग रहा है मेरे को।
तो इतना करने के बाद अब आपके पास एक होल होगा जिसके अंदर आप वेजिटेशन ऐड कर सकते हो, जैसा मुझे चाहिए था। तो उसके बाद हम कैरेक्टर का जो स्किन का कलर है वो हमारे रियल कैरेक्टर के स्किन के के ही अराउंड रखेंगे। एग्जैक्टली हमें एक्यूरेट नहीं मैच करना, बट एक्यूरेट कर पाते तो बहुत अच्छी बात है। बट लाइट की वजह से ना हमारे जो स्किन का कलर है, जैसे मान लो अगर मेरे ऊपर अभी तो पीछे से लाइट आ रही है, तो हो सकता है कुछ पार्ट हमारे स्किन का डार्क दिख रहा होगा, कुछ पार्ट लाइट दिख रहा होगा आपको कैमरे में। तो सेम तरीके से जब हमने शूट करा था तो वहाँ पे भी सेम सिचुएशन थी। प्रोजेक्शन मैपिंग के थ्रू या टेक्सचर मैपिंग के थ्रू अगर सेम चीज़ कर पाते हो अपने थ्री डी कैरेक्टर के ऊपर तो वो परफेक्ट है। इतना फॉरवर्ड नहीं गया तो मैंने बस बेसिकली एक स्किन कलर अप्लाई कर दिया थ्री डी कैरेक्टर के ऊपर। अब अब क्या कर सकते हो आपकी, अब स्फीयर ऐड किया और उस स्फीयर का कलर मैंने चेंज कर दिया ग्रीन कलर का और उस पर मैंने ऐड कर दिया नॉइस टेक्सचर, ताकि some part will be black, little dark green and some part will be little light green. And उसके बाद उसको मैंने सेलेक्ट करा और मैंने यूज़ किया एक मतलब एक और एड ऑन ब्लेंडर के लिए जो कि है बोटोनिक, जो कि वेजिटेशन के लिए है बेसिकली। उसका जो लिंक है वो जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप जाके देख सकते हो। और बाय द वे अगर आप अभी तक ये ट्यूटोरियल देख रहे हो तो आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। और आप मुझे चाहोगे तो पेट्रियन पे जाके सपोर्ट कर सकते हो, वहाँ पे बहुत सारे एसेट्स, बहुत सारे प्रोजेक्ट फाइल डाउनलोड कर सकते हो। अगर आप हमें यूट्यूब पे भी ज्वाइन कर सकते हो एज अ प्रो मेंबर, तो इससे क्या होगा कि जब भी मैं कोई प्रोजेक्ट कर रहा हूँ, लाइक अभी, अभी मैं जो प्रोजेक्ट कर रहा हूँ वो ट्यूटोरियल बना रहा हूँ, इससे पहले ही मैं वहाँ पे बी टी एस वगैरह शेयर करता रहता हूँ कि मैं क्या काम कर रहा हूँ, मेरे आगे के प्लान क्या है, मतलब हर चीज़ें वहाँ पे शेयर करता रहता हूँ। इवन जो आप ट्यूटोरियल देख रहे हो ये भी एज अ अर्ली एक्सेस में प्रो मेंबर्स के पास पहले ही शेयर कर देता हूँ। तो ये सब कुछ अच्छे अच्छे एडवांटेज हैं जो आपको वहाँ पे मिल सकते हैं, तो डेफिनेटली आप जाके चेक कर सकते हो। तो एक बार जब आप एड ऑन यूज़ कर लो, तो एड ऑन यूज़ करोगे तो बेसिकली उसमें एक आता है वेट पेंट का ऑप्शन कि किस एरिया में आपको बेसिकली वेजिटेशन ग्रो करना है, तो उस एरिया को पेंट कर सकते हो। मैंने यहाँ पे दो तीन लेयर क्रिएट करी थी, एक ग्रास के लिए और उसके ऊपर एक फ्लावर के लिए। और इस सीन को और लिविंग बनाने के लिए मैंने स्केच फैब से थ्री डी बटरफ्लाई ऐड करी और उसको एक एम्प्टी के साथ पेरेंट कर दिया ताकि मैं उसको ईजिली मूव कर पाऊँ। जब आप किसी चीज़ को रिग करते हो ब्लेंडर में तो उन्हें मूव करना थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है। अगर आप कभी भी गड़बड़ करते हो तो पूरा आपका जो बॉडी का मेस है वो गड़बड़ हो जाएगा और कहीं से कोई पार्ट मूव होगा, कहीं से कोई पार्ट डिफॉर्म होगा। तो इसलिए सबसे अच्छा है कि आप एक एम्प्टी के थ्रू उसको पेरेंट कर दो, उसके बाद आप कहीं भी चाहोगे तो उस ऑब्जेक्ट को मूव कर सकते हो। सेम मैंने इसमें करा और उसके बाद मैंने एक येलो कलर की बटरफ्लाई ऊपर और एक सियान या light blue, I mean sky blue colour की बटरफ्लाई को नीचे ऐड कर दिया।
और उसके बाद लाइटिंग के लिए मैंने यूज़ किया है स्काई टेक्सचर, जो कि साइकिल्स के लिए अवेलेबल होता है ब्लेंडर में। और उस पर मैंने जो सन का बेसिकली रोटेशन है उसको चेंज किया और सन का साइज़ मैंने चेंज किया ताकि वो मोर डिफ्यूज़ और मोर सॉफ्ट लाइट क्रिएट कर पाए हमारे ऑब्जेक्ट के ऊपर। क्योंकि अगर आप इस सीन को देखोगे तो इसमें कहीं भी हार्ड लाइट नहीं है बेसिकली। और जब आपकी लाइटिंग डन हो जाए बेसिकली तो उसके बाद आप अपने कैरेक्टर को सेलेक्ट करो और उसके ऊपर आप ऐड कर दो शैडो कैचर। अब इस तरह क्या होगा कि जो हमारा स्फीयर था जहाँ पे वेजिटेशन ऐड करा था, बस वो पार्ट विजिबल होगा, बाकी का पूरा कैरेक्टर जो हमारा है वो सिर्फ शैडो को कैच करेगा, जो हमारे 3D plants वगैरह क्रिएट करेंगे। और इस तरह से हमें एक डेप्थ दिखेगी हमारे सीन में, जो कि एक्चुअली हम क्रिएट करना चाहते थे। तो इतना करने के बाद अब जब मुझे लगा कि सब चीज़ें डन है तो उसके बाद इसको मैं फाइल आउटपुट में गया और वहाँ पे इसको मैंने as a PNG sequence export किया। और जब ये चीज़ें डन हो जाती हैं तो उसके बाद आप आफ्टर इफेक्ट में उसको इंपोर्ट कर लो और इंपोर्ट करने के बाद मेक श्योर करना कि जो फ्रेम रेट हो वो 30 ना हो, एग्जैक्टली वैसा ही हो जैसा आपका आपने जो फुटेज शूट किया था वो था। उसके बाद आप जब उसको रख दोगे तो वो एग्जैक्टली मैच करेगा। इट्स लाइक कि वहाँ पे वो ट्रैकिंग हो रखी है, क्योंकि सब चीज़ हमने, अगर आपने ये स्टेप फॉलो किया होगा तब आपका रिजल्ट बहुत अच्छा आया होगा, जस्ट लाइक मी। और आफ्टर इफेक्ट में आप कर्व्स इफेक्ट यूज़ कर सकते हो ताकि जो हमारा थ्री डी रेंडर जो हमने निकाल के ले आया है उस पर किस पार्ट को ब्राइट रखना है, किस पार्ट को डार्क रखना है, मतलब कर्व्स के थ्रू मैंने एडजस्ट करा था। और इसको थोड़ा सा ब्लर करने के लिए मैंने एक ब्लर इफेक्ट भी यूज़ करा था। उसके बाद हमने यूज़ करा था Lumetri effect. This is it my friend. I hope आपको ये फाइनल रिजल्ट बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें। अगर आपको ये ट्यूटोरियल समझ आया होगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, क्योंकि ऐसे ही और अमेजिंग वीडियो आने वाली है इस चैनल के ऊपर और, और बहुत सारी वीडियोस मैंने ऑलरेडी बना रखी हैं, तो उसको भी जाके आप चेक कर सकते हो। So thank you so much for watching this video. I am nps3d and I will see you next time. Bye bye.